हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपने फर्स्ट टाइम इस चैनल पे विजिट किया है तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और चैनल भी है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सेलेक्ट यहाँ पे कर लेना। इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों, ऑलरेडी बहुत सारी नेगेटिव खबरें बाजार में देखने को मिल रही है और एक ऐसी खबर फिलहाल बाजार में रिपोर्ट्स के जरिए सामने आ रही है। देखिए, मैं साफ-साफ कहना चाहूँगा यहाँ पे और लिखना भी चाहूँगा, रिपोर्ट्स के जरिए, सोर्सेज के जरिए एक ऐसी अपडेट सामने आ रही है, अगर वो सच हो गई सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि बाजार में तो और भी हम लोग को गिरावट होते हुए देखने को मिल सकती है। देखिए, मैं कोई डराने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, जो हकीकत है वो आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। सो एग्जैक्टली क्या रिपोर्ट्स के जरिए न्यूज़ सामने यहाँ पे आ रही है, किस पॉसिबिलिटी की बात सामने आ रही है एंड इसके चलते बाजार के ऊपर क्या बुरा इंपैक्ट आ सकता है, तो वो इस वीडियो में मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने की कोशिश करने वाला हूँ। और ये वीडियो खत्म होते होते आप देख सकते हैं, ये जो शब्द है इसको मैं चार से पाँच बार तो रिपीट कर ही दूंगा। रिपोर्ट मतलब क्या दोस्तों, ऑफिशियली नहीं है, ऑफिशियली खबर हम लोग को बाद में आते हुए देखने को मिल सकती है, ये पहले ही सोर्सेस के द्वारा हम लोग को खबर देखने को मिल सकती, मतलब ये पॉसिबिलिटी की बात हो रही है। अब ये सच भी हो सकती है, झूठ भी हो सकती है। तो चलिए, किस प्रॉब्लम की मैं बात यहाँ पे कर रहा हूँ जिसके चलते बाजार के ऊपर जो खतरा है वो और भी बढ़ सकता है। सबसे पहले तो आपको पता ही है कि रशिया यूक्रेन ये जो फाइट चल रहा है, इसके चलते जो क्रूड ऑयल यहाँ पे महंगा हो चुका है और इसके चलते दुनिया भर के बाजार की बात करें जिसमें इंडिया भी आता है, इन्फ्लेशन से तो हम लोग परेशान यहाँ पे हो चुके हैं, आगे जाके ज़रूर हो जाएंगे। जैसे इलेक्शन की अगर हम लोग बात करें खत्म हो जाएगी, पेट्रोल डीजल देख लेना, फिर ट्रांसपोर्टेशन महंगा, तो हर चीज़ महंगी। सो दोस्तों, इतना ज़्यादा महंगाई बढ़ जाएगा तो आप सभी लोगों को पता है कि जितने भी ये जो, अ, कंपनीज रहते हैं, राइट, उनकी जो प्रॉफिट रहेगा उनके ऊपर ज़बरदस्त इंपैक्ट आएगा। आप लोगों ने सुना होगा कि जब भी ये इन्फ्लेशन आता है प्रॉब्लम क्या हो जाता है, मार्जिन्स, जो मार्जिन्स रहते हैं दोस्तों उनके ऊपर इंपैक्ट आना शुरू हो जाता है। आप सभी लोगों को पता है कि परसेंटेज रहता है कि अगर कोई भी प्रोडक्ट कंपनी दस रुपये पे बेचती है, ठीक है, एंड अगर वो कंपनी छः रुपये पे वो बनाती है तो बीच में चार रुपये का मुनाफा उनका रहता है, राइट। एंड अगर यही महंगाई बढ़ना स्टार्ट हो जाती है और छः के बदले अगर वो प्रोडक्ट आठ रुपये का बन गया तो आप देख सकते हो, और दस पे ही बेचा तो दो रुपये का ही फ़ायदा सिर्फ। सो बताने का मकसद क्या है दोस्तों कि जितना महंगाई बढ़ता है उतना ही ज़्यादा रॉ मटेरियल का प्राइस बढ़ता है और उतना ही ज़्यादा कंपनी के जो मार्जिन है दोस्तों वो ख़राब हो जाते हैं। और मार्जिन ख़राब हो जाना मतलब वो ऑटोमेटिकली शेयर हम लोग को नीचे आते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो दोस्तों, ऐसा ही एक बहुत बुरी खबर फ्यूचर में आ सकती है जिसकी पॉसिबिलिटी है, वो मैं अभी आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा। और वो दोस्तों वो चीज़ है टैक्स से रिलेटेड।
कौन सा टैक्स? डायरेक्ट टैक्स नहीं, हम लोग यहाँ पे बात करें इनडायरेक्ट टैक्स gst की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, जो कि कंपनी के ऊपर यहाँ पे हम लोग को लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, इसका इनडायरेक्टली जो इम्पैक्ट आता है ना दोस्तों, वो हमारे ही जेब से कटता है, क्योंकि कोई भी कंपनी खुद के जेब पे तो इसका इम्पैक्ट आने नहीं देगी, क्योंकि अगर खुद के जेब के ऊपर इम्पैक्ट आ गया, मार्जिन खराब हो गए, तो डेफिनेटली कंपनी घाटे में चली जाएगी, बिजनेस तो कर लेगी। सो ऐसा कौन सा खबर यहाँ पे सामने आ रहा है gst के चलते, जो कि लिटरली बाजार के लिए मतलब बहुत ही बुरी खबर हो सकती है, ये रिपोर्ट ने यहाँ पे मेंशन किया है। तो चलिए उसी के ऊपर मैं अभी यहाँ पे आना चाहूँगा। सो दोस्तों, जिन लोगों को नहीं पता है, यहाँ पे देखिए gst मतलब ये टैक्स है, तो ये फिलहाल तो हम लोगों को चार स्ट्रक्चर में देखने को मिलता है। मतलब देखा गया तो देखिए किसी के ऊपर ना जीरो परसेंट टैक्स लगता है, टैक्स ही नहीं है। देन जिसके ऊपर लगता है, किसी के ऊपर पाँच परसेंट लगता है, देन किसी गुड सर्विसेज के ऊपर बारह परसेंट लगता है, किसी के ऊपर अठारह परसेंट लगता है, किसी के ऊपर अट्ठाईस परसेंट लगता है। बहुत ही सिंपल है, इसको ज़्यादा याद रखने की जरूरत नहीं। जो चीज़ जितनी भी मतलब बोलते हैं ना लग्जरी टाइप की रहती है, उसके ऊपर सबसे ज़्यादा टैक्स अट्ठाईस परसेंट, जो कम लग्जरी है थोड़ा सा वो अठारह परसेंट, उससे भी कम बारह परसेंट। एकदम इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है इसेंशियल्स जो हम लोग आइटम बोलते हैं ना, ये देखिए उसके ऊपर पाँच परसेंट, और बहुत ही इसेंशियल राइट, उसको तो सरकार जीरो परसेंट ही टैक्स करती है gst के अंदर। सो दोस्तों अभी तक आप लोगों को पता है यहाँ पे कितने टैक्स रेट है, एक दो तीन चार, चार टैक्स रेट है। और बीच में मैंने वीडियो भी बनाया था, आप लोगों को याद होगा कि यहाँ पे gst काउंसिल की जो नेक्स्ट बैठक रहेगी इसमें हम लोग को चार टैक्स रेट नहीं देखने को मिलने वाले हैं, बल्कि ये रिवाइज होके रिस्ट्रक्चर होके तीन टैक्स रेट यहाँ पे होने वाले हैं। और दोस्तों वही मैं अभी आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो as a part of rationalisation. यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि जो कमेटी रहती है, जो यहाँ पे मिनिस्ट्री रहती है, यहाँ पे अगर काउंसिल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि चार के बदले अभी तीन हम लोगों को यहाँ पे रेट्स देखने को मिलेंगे gst में। एंड वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कितना है, आठ परसेंट, अठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट। अभी आप बोलोगे इसमें प्रॉब्लम क्या है, तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। सो, यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया, थोड़ा सा एक नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर आता हूँ। तो दोस्तों आप लोगों को जैसे मैंने बताया पाँच, बारह, अठारह, अट्ठाईस, ये पुराने रेट्स है। और अभी यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों आठ, अठारह और अट्ठाईस। तो देखिए जिनके ऊपर अट्ठाईस परसेंट पहले ही टैक्स लगता था gst में, बड़े बड़े गुड्स सर्विसेज वाले, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, वो चैन की नींद सोने वाले, वो बोलेंगे वैसे भी क्या फ़र्क पड़ता है। जिनके ऊपर अठारह परसेंट का टैक्स लगता था उनको भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो भी बोलेंगे अठारह परसेंट ही लगता था, आगे भी बताए रहे कि तीन रेट करेंगे अठारह परसेंट, हमें क्या फ़र्क पड़ता है, लगने दो टैक्स, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पर दोस्तों बाकी का खेल बहुत ही बुरी तरीके से बदलने वाला है। जो बारह परसेंट जिनके ऊपर टैक्स लगता था दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा वो अभी यहाँ पे अट्ठारह परसेंट के स्लैब में यहाँ पे आ सकते हैं, मतलब छः परसेंट एक्स्ट्रा और टैक्स उनको देना यहाँ पे पड़ सकता है। और दोस्तों जो पाँच परसेंट का सबसे लोएस्ट रेट था पाँच परसेंट वाला, वो यहाँ पे शिफ्ट होके आठ परसेंट हो सकता है दोस्तों।
तो ये सबसे बड़ा थ्रेट है। इससे इसका अर्थ समझते हो कि जो पाँच परसेंट और जो बारह परसेंट वाले जो गुड्स एंड सर्विसेज वाले जो प्रोडक्ट्स थे, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं उनके प्रोडक्ट सर्विसेज के दाम यहाँ पे बढ़ने वाले। देखिए टैक्स कोई भी अपने जेब से नहीं देने वाले, जो कंपनी है ना वो अल्टीमेटली क्या करेंगे, वो प्राइस बढ़ा देंगे। प्राइस बढ़ेंगे तो आप देख सकते हो कि जो भी प्रोडक्ट्स जो रहेंगे, गुड्स एंड सर्विसेज रहेंगी, कोई चीज़ आप सौ रुपये पे खरीदते होंगे, जाके चेक कर लेना वो एक सौ पाँच हो जाएगा या फिर एक सौ दस हो जाएगा। आप बोलोगे इतना महंगा है, वो बोलेंगे हाँ महंगा है, सरकार ने टैक्स बढ़ा दिया। तो ये दिक्कत किसको है? अट्ठाईस वालों को भी नहीं, अठारह वालों को भी नहीं, ये दिक्कत होने वाली है बारह परसेंट और पाँच परसेंट वालों को दोस्तों। और इसके चलते जैसे मैंने कहा बारह परसेंट वालों को अठारह परसेंट देना पड़ेगा टैक्स और पाँच परसेंट वालों को आठ परसेंट देना पड़ेगा। ये रिपोर्ट्स के जरिए माध्यम से ये खबरें फिलहाल सामने आ रही है। अभी इसमें कितना सच निकलेगा कितना झूठ निकलेगा वो तो gst काउंसिल के बैठक में ही पता चलेगा, पर ये फिलहाल तो बातें देखनी जा रही है। और दोस्तों ये कोई एक रिपोर्ट के जरिए नहीं, चार पांच रिपोर्ट के जरिए नहीं चीज़ें सामने आ रही है, मतलब इसकी पॉसिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा है, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। इसका अर्थ समझ रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पे जो पाँच और बारह परसेंट में जो गुड्स एंड सर्विसेज आते थे उनके भी प्रोडक्ट सर्विसेज गुड्स के दाम हम लोग को और बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। पहले ही यहाँ पे इतनी ज़्यादा महंगाई, इलेक्शन खत्म होने के बाद असली महंगाई पता चलेगी। उसके बाद ये पाँच परसेंट अगर यहाँ पे आठ हो गया और बारह का अठारह हो गया तो फिर मतलब इसकी बात ही ना करें तो छोड़, मतलब बेहतर रहेगा। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो दोस्तों, आप लोगों ने अभी चेक करना चाहिए कि कौन से ऐसे गुड्स और सर्विसेज है या फिर उससे जुड़ी हुई जो कंपनी है जो बिजनेस करते हैं जिनके ऊपर पाँच परसेंट एंड बारह परसेंट का टैक्स लगता है, समझ लीजिए वहाँ पे हम लोग को बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है अगर ये खबर आगे जाके सच होती है तो। सो आगे जाके मतलब देखिए gst काउंसिल की बैठक रहेगी, मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना दोस्तों आप कि gst काउंसिल की बैठक कब है। मैंने इतने वीडियोस बनाए उसमें आप लोगों को मैंने बहुत बार बताया भी है, उसका अंदाज़ा भी दिया है कि कौन से मंथ में कौन से एंड में आप लोगों को ये बैठक देखने को मिल जाती है, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना। सो ये उस दिन का सबसे बड़ा मतलब अभी पार्ट रहेगा उस दिन देखने के लिए कि क्या सरकार यहाँ पे तीन टैक्स रेट यहाँ पे बनाती है चार के बदले, और वो पाँच परसेंट और जो बारह परसेंट है उनका क्या होगा, क्या वो पाँच परसेंट को आठ परसेंट में शिफ्ट करेंगे एंड बारह परसेंट वालों को अठारह परसेंट पे, तो ये बहुत ही बड़ी दिक्कत हो जाएगी दोस्तों। और जो पुराने वाले हैं अठारह अट्ठाईस उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो वैसे थे वैसे ही रहेंगे। सो दोस्तों अभी आप चाहो तो कोई भी आर्टिकल जाके पढ़ सकते हैं। ये देखिए हर जगह पे यही लिखा जा रहा है, बताया जा रहा है इफ द प्रपोजल कम्स, मतलब समझ रहे हो यहाँ पे कंफर्मेशन फाइनल नहीं है, ये तो उसी दिन पता चलेगा, ये प्रपोजल की बातें चल रही है। Comes through all the goods and services which are currently taxed at twelve percent will move to a eighteen percent slab. So बहुत ज़्यादा महंगाई, मतलब और महंगाई के ऊपर महंगाई, सो हालत बहुत ही ख़राब हो सकती है। जैसे मैंने कहा दोस्तों ये अभी आप लोगों की भी जिम्मेदारी है, ज़रूर मुझे ये भी कमेंट सेक्शन में बता देना कि कौन से ऐसे गुड सर्विसेज है जो कि पाँच और बारह परसेंट के अंदर यहाँ पे आते हैं, उनके लिए बहुत ही बुरी खबर है। मैं अगेन एंड अगेन तीन से चार बार रिपीट कर चुका हूँ, बट मैं करते रहूँगा।
कि जो भी खबरें हम लोग को देखने को मिल रही है, देखिए हर वेबसाइट के ऊपर अभी ये कवर हो रही है, मिंट के ऊपर भी आप देख सकते हो, रिपोर्ट के जरिए बताई जा रही है, कंफर्मेशन नहीं है दोस्तों, कंफर्मेशन तो उस मीटिंग में ही होगा, राइट। कोई भी फाइनल न्यूज़ हम लोग को पहले नहीं, पहले ही न्यूज़ ऐसे हम लोग को रिपोर्ट्स के जरिए देखने को मिल जाती है। देखिए GST council plan to raise five percent tax slab to eight percent. So ये डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं अगर ऐसा हुआ तो मतलब अच्छी बात तो नहीं है, पहले ही महंगाई और ज़्यादा यहाँ पे दिक्कतें हो जाएगी। और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं according to the source report यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये पाँच परसेंट का आठ परसेंट करेंगे, इसके चलते सरकार को डेढ़ लाख करोड़ का एनुअल रेवेन्यू एक्स्ट्रा यहाँ पे मिलेगा। मतलब सरकार को ऑब्वियसली पैसा तो ज़्यादा मिलेगा, तीन परसेंट एक्स्ट्रा टैक्स बढ़ेगा, सो डेढ़ लाख करोड़ का फ़ायदा हो सकता है सरकार का। सो सरकार का तो फ़ायदा होगा ही होगा, टैक्स से तो सरकार को ही फ़ायदा होता है। बाकी अगर हम लोग बात करें तो अभी देख लेते हैं आगे जाके क्या ये न्यूज़ सच होती है या नहीं है। होप करेंगे कि अभी के माहौल में तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि पहले ही इतनी ज़्यादा पिटाई हो चुकी है, धुलाई हो चुकी है, उसमें अगर ये फैसला आ जाता है तो यहाँ पे बिजनेसमैन तो परेशानी हो जाएंगे, कंपनीज के मार्जिन कैसे वो मेंटेन कर पाएंगे ये तो भगवान ही जाने। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं बहुत ही टफ टाइम हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड ये अगर खबर सच हो जाती है तो और भी टफ टाइम यहाँ पे देखना है इंडियन मार्केट को भी यहाँ पे पड़ सकता है। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो मेन समझ में यहाँ पे आया होगा, राइट। जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे टैक्स बढ़ना, देखिए मैं अगेन कह रहा हूँ, कंपनी के जो खुद के प्रोडक्ट्स के प्राइस बढ़ते हैं वो अलग बात है, वो कंपनी के जेब में जाता है वो पैसा, बट जब टैक्स बढ़ता है ना और टैक्स के बदले अगर कंपनी अपने प्राइस बढ़ाती है, वो बढ़ा हुआ पैसा कंपनी के पास नहीं, वो सरकार के पास जाता है, तो कंपनी को ऐसा सच कोई फ़ायदा नहीं बनता है। हाँ, कंपनी अगर फ़ायदा लेने के लिए नो डाउट थोड़ा सा और ज़्यादा प्राइस यहाँ पे बढ़ा लेती है, बट इतना ज़्यादा फिर महंगाई हो जाती है कि मतलब बहुत सारे लोग क्या कर लेते हैं, उसको ख़रीदना ही कम कर देते हैं, वॉल्यूम्स कम हो जाते हैं। सो अभी देख लेते हैं कि क्या होता है यहाँ पे। आशा करता हूँ आप लोगों को ये टॉपिक यहाँ पे समझ में आया होगा, तो चाहो तो इस वीडियो को यहाँ पे लाइक एंड शेयर कर सकते हो। यही प्रे करेंगे कि फिलहाल का माहौल देखकर सरकार इस वक्त तो gst काउंसिल के बैठक में ये वाला डिसीजन तो यहाँ पे ना ले तो ही बेहतर होगा, क्योंकि पहले से ही इतनी ज़्यादा महंगाई और पता नहीं ये वॉर कब तक चलने वाला है एंड आगे जाके क्रूड ऑयल का दाम क्या पता, अगर ऐसा ही चलता रहा तो who knows one twenty, one thirty, fifty भी जा सकता है यहाँ पे, डिपेंड करता है वॉर कितना स्ट्रेच होता है उसके ऊपर। तो gst काउंसिल ने भी ये ज़रूर सोचना चाहिए कि यहाँ पे फिलहाल अगर आप करना चाहते हो ये माहौल ठीक नहीं है, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डैमेज यहाँ पे हो सकता है। तो देख लेते हैं, ये तो मेरा मानना है, अभी वो फाइनल डिसीजन क्या लेते हैं वो तो वक्त ही बताएगा। सो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर करना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लिंक के थ्रू आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। आपका नाम और अकाउंट, कौन सा डीमैट अकाउंट आपने ओपन किया है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, लिंक के थ्रू ओपन किया होगा तो। तो पच्चीस वीडियो की जो लिस्ट है बेसिक ऑफ Stock Market से रिलेटेड वो आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे सीखने के लिए मिल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।